प्यार किसी दूसरे के बारे में नहीं होता, यह आपके होने का एक तरीका है, लेकिन हम अलग-अलग रिष्टे देखते हैं, हर रिष्टा, एक अलग तरह का लेंदेन है है ना, और अगर आप नहीं जानते कि उस लेंदेन का उद्देश और उस लेंदेन की प्रकृति क्या ह तो आप उसे ज़रूर उलजहा देंगे, प्यार जीने का एक तरीका है, रिष्टा एक लेंदेन है, लेंदेन को उसके नियमों के अनुसार चलना चाहिए, अगर आप लेंदेन के नियम तोड़ेंगे तो यह तूट जाएगा प्यार को कई तरह में बाटा गया है, जैसे माता का प्यार, पिता का प्यार, भाई बेहनों के बीच प्यार, पति या पत्नी के बीच, पुरुष और महिला के बीच मैं जानना चाहता हूँ कि क्या ध्यान, सेक्स और प्यार के बीच कोई संबंध है, ये पहला प्रशन है, दूसरा है शिव और शक्ती, शक्ती उर्जा है और उर्जा पदार्थ है, क्या हम कह सकते हैं कि यही चेतना है, क्या हम इसे चेतना और पदार्थ कह सकते हैं दूसरे सवाल का उत्तर है नहीं, ये गलत है इस वर्णन में काफी ज्यादा गलतियां है मुझे नहीं पता कि हमारे पास इसे समझने का समय है या नहीं क्योंकि ये जीवन का एक विशेश आयाम है जिससे सही तरीके से समझना चाहिए पहले वाले के लिए, देखिए, हम इस पर पहले ही बात कर चुके है देखिए, प्यार किसी दूसरे के बारे में नहीं है इसे समझिए, रिश्टे दूसरों के बारे में होते हैं हम अलग-अलग तरह से लोगों के साथ अलग-अलग संबंद रखते हैं, है न ये इस पर निर्भर करता है कि हम कैसे काम कर रहे हैं अब आपका बच्चा आता है तो आप प्यार से उसे पकड़ कर अपनी गोद में बिठा लेते हैं आपका पडोसी आता है तो कृपिया ऐसा ना करें पर क्या आप अपने पड़ोशी को बिना उसे पकड़े उतना ही प्यार कर सकते हैं? हाई या ना? तो आपकी मां आती है, आप ऐसा करते हैं, और अपने प्यार का इजहार करते हैं, आपका कुट्टा आता है क्या आप अपने कुट्टे को अपनी मा जितना भी प्यार कर सकते हैं? ओ, वो कुट्टे की मा के साथ तुलना कर रहे हैं? बिल्कुल भकवास है, मुझे बताईए, जब आप वाकई अपने कुट्टे के बारे में बहुत अच्छा महसूस करते हैं, तो क्या ये किसी भी चीज से कम या किसी चीज से ज्यादा होता है? प्यार किसी के बारे में नहीं होता, ये आपके होने का एक तरीका है, लेकिन हम अलग-अलग रिष्टे रखते हैं, कुट्टे के साथ हमारा रिष्टा एक तरह का है, हमारी मा के साथ, हमारे बच्चे के साथ, एक दोस्त के साथ, आफिस में अलग-अलग तरह के रिष्टे हैं रिष्टे लेंदेन के होते हैं लेंदेन को समझदारी से निभाना पड़ता है आप सभी के साथ समान लेंदेन नहीं रख सकते, ये बहुविवाह है ये एक कॉंसेप्ट है आप अकेले नहीं है जो ऐसा करना चाहते हैं तो विचारों के स्थर पर ये बस यही है हर रिष्टा एक अलग तरह का लेंदेन है है ना और अगर आप नहीं जानते कि उस लेंदेन का उद्देश और उस लेंदेन की प्रकृति क्या है तो आप उसे जरूर उलजहा देंगे आप उसे जरूर उलजहा देंगे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वे आपके कितने करीब हैं ऐसे कई लोगों के साथ हुआ, लोग सोचते थे कि वे एक हैं और वे कभी अलग नहीं होंगे उनके बीच भयानक स्थिती पैदा हो गई किसी और चीज़ की वज़ह से नहीं, इसलिए नहीं कि वे बुरे लोग हैं, किसी दूसरी वज़ह से नहीं बस इतना, आप सीमाओ को नहीं समझते आप कुछ करने और होने के तरीके को एक मान रहे हैं प्यार होने का एक तरीका है रिश्टा एक लेंदेन है, लेंदेन को नियम के अनुसार चलना चाहिए अगर आप लेंदेन के नियम तोड़ेंगे तो ये तूट जाएगा पर आप अंदर से कैसा महसूस करते हैं, इससे किसी का कोई लेना देना नहीं है दूसरे इस पर असर डाल पाएं ऐसा नहीं होना चाहिए आपके भीतर, विचारों में, भावनाओं में, शरीर में और आपकी उरजाओं में आपका अनुभव अध्वुत होना चाहिए आपको ऐसा ही होना चाहिए अगर आप अपनी भावनाओं में मिठास महसूस कर रहे हैं तो आप हर उस चीज से प्यार करेंगे जिस पर आपकी नजर जाएगी लेकिन लेंदेन अलग होगा मैं कैसा हूँ? मैं दूसरों के साथ जैसा व्यवहार करता हूँ मैं आपके साथ वैसा ही लेंदेन नहीं कर सकता है की नहीं पर मुझे आपके प्रती अलग भावनाएं रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने अपने भीतर ऐसा होने का फैसला किया है तो आपको ये समझना होगा कि अंदर की स्थिती और कुछ करना क्या होता है अगर आप फर्क नहीं करेंगे तो आप दोनों को मिला देंगे और आपको लगेगा दोनों एक ही है I love you एक जूटा बयान है मैं प्यार में हूँ, ये ठीक है मैं आपसे प्यार नहीं कर सकता, ये नमूमकिन है मैं आपके साथ एक तरह से लेंदेन कर सकता हूँ लेकिन मैं प्यार से भरा हूँ क्योंकि मैं प्यार में हूँ, इसलिए लेंदेन में भी वही गुण होगा अगर मैं प्यार में नहीं हूँ, तो लेंदेन में वो गुण नहीं होगा है ना? मेरा सवाल आपसी संबंध पर था सेक्स, प्यार और ध्यान के बीच क्या कोई आपसी संबंध है? क्या सेक्स, प्यार और ध्यान के बीच कोई संबंध है? मेरे हिसाब से हमने सेक्स और प्यार में फर्क काफी हद तक समझा दिया है सेक्शुलिटी यानि मैं नेतिकता के आधार पर फैसला लेने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ इस बारे में मेरे अंदर वैसी कोई बात नहीं है बात सिर्फ इतनी है कि आपके हॉर्मोन्स ने आपकी बुद्धी को हाईजाक कर लिया है जब आप 10 साल के थे आपने इस लड़के को या इस लड़की को देखा वे सिर्फ इंसान थे अचानक आप 12-14 के हो गए फिर आपने देखा अचानक शरीर के आकार में छोटे-छोटे बदलाव पूरे ब्रम्हान की तरह दिखने लगते हैं अचानक से आया ना क्यों क्योंकि आपके अंदर रासानिक रूप से जहर घोल दिया गया है ये प्रकृति की चाल है कि आप किसी तरह बच्चे पैदा करें ये मत सोचें कि प्रकृति की इसमें दिल्चस्पी है कि आप किसी से प्यार करते हैं या नहीं करते प्रकृति की इसमें दिलचस्पी है कि आप बच्चे पैदा करें नहीं तो मानव प्रजाती समापथोने लगेगी इसके आसपास सारा ड्रामा जरूरी है क्योंकि अगर आप बस बच्चे पैदा करेंगे तो आपको जान्वर जैसा लगेगा क्योंकि आप उससे पूरे विक्सित हो चुके हैं, इसी लिए आप थोड़ा असहज महसूस करते हैं, तो आप वे सभी गाने गाते हैं, डालोग क्या है, बताइए गाना गाई है, आप ऐसा करते हैं, ये महसूस करने के लिए कि ऐसा नहीं है, बात कुछ और है, लेकिन नहीं, सेक्शुालिटी बस यही है, इसे हर्मोन्स धक्का देते हैं, क्या ये अच्छा है या बुरा है, ऐसा कोई निर्ड़ने नहीं है, इसे अच्छा या बुरा बताना आपका काम नहीं है, व्यक्तिकत रूप से आपके लिए सवाल यही है, कि ये आपके भीतर कितना मजबूत क्या आप उसके लिए अपना जीवन समर्पित करना चाहते हैं या नहीं, या आपको तै करना होगा, ये ध्यान से कैसे जुड़ा है? अंग्रेजी भाषा में, मेडिटेशन शब्द का कोई मतलब नहीं है, तब ही हर कोई इसका इस्तमाल करता है, अगर आप आँखे बंद करके बैठते हैं, तो अंग्रेजी में वे कहेंगे कि आप मेडिटेट कर रहे हैं, आँखे बंद करके आप बहुत कुछ कर सकते हैं, किसे पता कि आप आँख बंद करके क्या कर रहे हैं, आप अलगरक चीजें कर सकते हैं, तो अगर हम मान लें, अगर हम मान लें कि मेडिटेशन का अर्थ ध्यान है, फिर से ध्यान शब्द का प्रयोग कई अर्थों में किया जा रहा है, आज कल इसका कोई विशेश शर्थ न जानिया आपके अनुभव में ये तीनों पहचाने अलग हैं। एक बार जब ये तीन चीजें अलग हो जाती हैं, तो फिर ये पूछने का सवाल ही कहा है कि शरीर की प्रक्रिया, मन की प्रक्रिया, इनका आपस में क्या लेना देना है, क्या कोई संबंध है, ऐसा कुछ नहीं है। अब ओ, तो अगर मैं ध्यान करता हूँ, तो मैं सेक्स नहीं कर सकता, अगर मैं सेक्स करता हूँ, तो मैं ध्यान नहीं कर सकता। बात ये नहीं है। ध्यान कोई काम नहीं है, ये गुण है। अगर आप अपने शरीर, मन, उर्जा और भावनाओं को एक स्तर तक परिपक्व कर लेते हैं, तो आप ध्यानपूर्ण हो जाते हैं। ये किसी फूल की सुगंध की तरह है। अगर फूल खिल गया है, तो सुगंध होगी। अगर कोई फूल नहीं खिलता, तो आप उस पर स्प्रे कर सकते हैं, पर सुगंध वैसी नहीं होगी। आपके भीतर से जो निकलता है और जो आप बाहर से पहनते हैं, उसमें अंतर होता है। एक बड़ा बहुत बड़ा अंतर है, यह जीवन और भृत्यू का सवाल है, यह जीवन और भृत्यू के बीच का अंतर है, आपको छिड़काव करके किसी लाश को भी सुगंधित बना सकते हैं, लेकिन वो अलग बात है। आपके अंदर से एक सुगंध भैलाना बिलकुल अलग है। ध्यान एक गुण है, कोई काम नहीं, अगर मैं ऐसा करूं तो क्या यह ध्यान है? नहीं, अगर मैं ऐसा करूं तो क्या यह ध्यान है? नहीं, अगर मैं वैसा करूं तो क्या यह ध्यान है? हाँ, मुझे लगता है क कि ये सुनकर आपको समझ आ जाएगा एक बार ऐसा हुआ कि इब्राइम नाम के एक सूफी मास्टर थे इब्राइम ने अपने स्थान पर कुछ लोग इकठा किये और वे उन्हें ट्रेन करने की कोशिश कर रहे थे एक शाम उनके दो शिश्य मिले वे निराश थे उन में से एक ने कहा अरे मैं सिगरेट पीना चाहता हूँ पर पता नहीं मास्टर क्या कहेंगे दूसरे ने कहा मैं भी धूमरपान करना चाहता हूँ चलो उनसे ही पूछ लेते हैं उन्होंने तै किया उन्होंने अलग-अलग जाकर पूछने का फैसला किया अगले दिन एक शिश्य निर करते समय धूमरपान कर सकता हूँ वे बोले नहीं आ तुमारी यही समस्या है मैंने उनसे पूछा क्या मैं धूमरपान करते समय ध्यान कर सकता हूँ उन्होंने कहा हां